आज के वीडियो में दोस्तों मैं आप लोगों को बहुत ही बढ़िया बिजनेस के बारे में बताने वाला हूं और बहुत ही अच्छा बिजनेस है। इसमें इन्वेस्टमेंट तो थोड़ा सा करना पड़ेगा, लेकिन इस बिजनेस में जो है कंपटीशन आपको बहुत ही कम मिलेगा। और दोस्तों इस बिजनेस की सबसे बड़ी बात ये होगी कि आपको जो है इसमें प्रॉफिट बहुत ही ज़्यादा होगा। जी हाँ दोस्तों, इस बिजनेस के अंदर जो है आपको प्रॉफिट बहुत ही ज़्यादा होगा और इस बिजनेस को आप बहुत ही ईजी तरीके से कर सकते हैं और इस बिजनेस को आपको शहरों के अंदर करना होगा। जी हाँ दोस्तों, गाँव के लिए ये बिजनेस नहीं बना है। अगर आप गाँव से हैं, उस वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं, आप वहां पे जाइए और जाके वहां से गांव वाला वीडियो देख के आप गांव में बिजनेस कर सकते हैं। बाकी इस बिजनेस को आप शहर में करेंगे और शहर में करके इससे आप बहुत मोटे फायदे कमाएंगे। जी हाँ दोस्तों, इस बिजनेस को आप जितने अच्छे तरीके से करिएगा उतना ज़्यादा आपको इसमें प्रॉफिट होने वाला है। तो दोस्तों कौन सा बिजनेस होगा, कैसे उसको शुरू करेंगे और कैसे प्रॉफिट कमाएंगे, इसमें मैं आप लोगों को बताऊंगा। और इस बिजनेस में आप अकेले खुद से आप चाहें तो इस बिजनेस को कर सकते हैं। जितना अच्छा तरीका से आप चाहें उतना ही अच्छा तरीका से इस बिजनेस को आप कर सकते हैं और करके पर डे के जो है वो आप पचास से साठ हज़ार रुपये आप बहुत ही आसानी से कमा सकते हैं। पहले बिजनेस के रोल मॉडल को अच्छे तरीके से समझिएगा कि बिजनेस को जो है किस तरीके से करना है, किस लोकेशन पे करना है, क्योंकि इस बिजनेस को करने के लिए आपका लोकेशन जो है बहुत ही मायने रखता है। अगर लोकेशन सही नहीं होगा तो फिर इस बिजनेस को करना बेकार हो जाएगा आपके लिए। तो आप वीडियो को बिल्कुल ध्यानपूर्वक देखिएगा, मैं आप लोगों को सारी बातें बताऊंगा और अच्छे तरीके से समझाऊंगा कि बिजनेस जो है किस तरीके से होने वाला है। दोस्तों वीडियो को शुरू करेंगे उससे पहले बिल्कुल छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर चैनल पर नए हैं, पहली बार वीडियो को देख रहे हैं तो इस तरीके का और भी बिजनेस वाला वीडियो आपके पास हमेशा पहुंचते रहे, उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, ताकि हम जब भी कोई नया वीडियोस अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपके फोन पे जाए और आप हमारे सारे वीडियोज को ऐसे ही देखते रहें और देख के नए नए बिजनेस आइडिया जो है आप हमेशा सीखते रहें। दोस्तों चलिए ज़्यादा देर नहीं करते हैं, आपको बिजनेस के बारे में बताते हैं कि बिजनेस जो है कौन सा होने वाला है। दोस्तों आज का जो बिजनेस होने वाला है वो आपको शहरों में करना है ये तो आपको पता है, लेकिन किस तरीके से करना है ये पहले समझ लीजिए। दोस्तों जो स्पोर्ट्स बाइक होती हैं, जो अच्छे लुक की होती हैं, जो थोड़ा सा महंगे होते हैं, अच्छे तरीके के जो स्पोर्ट्स बाइक जो होते हैं, जो यामाहा की आती हैं, सुजुकी की आती हैं, फिर जो है वो केटीएम की आती है, बहुत सारी बाइक है, आप लोगों को जो है पता भी होगा बहुत सारे बाइक के बारे में। तो आप जो है क्या करना है आपको कि इस बाइक का जो है आपको बिजनेस करना है, इस बाइक को आपको सेल नहीं करना है। ध्यानपूर्वक देखिएगा और अच्छे तरीके से मेरे बात को समझिएगा। आपको इस बाइक को जो है सेल नहीं करना है, आपको इस बाइक को जो है रेंट पे देने हैं। जी हाँ दोस्तों, इस बाइक को आपको रेंट पे देने हैं। आप सोच रहे हो कि ये बाइक जो है हमारे पास से रेंट पे कौन लेके जाएगा, रेंट पे तो कार जाती है, लेकिन बाइक जो है वो कौन रेंट पे लेके जाएगा। तो मैं आप लोगों को बता रहा हूँ, जो लोग दूसरे शहर में रहते हैं और वो लोग दूसरे शहर में जब आते हैं, उनको कोई मान के चलिए स्टूडेंट्स जैसे हो गए जो पढ़ने वाले होते हैं, अगर दूसरे शहर में आते हैं उनको एग्जाम देने के लिए एक जगह से दूसरे जगह जाना है, या फिर घूमने के लिए बहुत सारे लोग जाते हैं। किसी शहर में लोग जब घूमने के लिए जाते हैं तो होटल में वहाँ पे रहते हैं, फिर वहाँ से जो है वो लोग पता लगाते हैं कि यहाँ पर रेंट पे बाइक कहाँ पे मिलेगा। अगर दो आदमी हैं घूमने वाले तो दो आदमी जो है ज़्यादातर लाइक करते हैं कि बाइक एक मिल जाता है और बाइक से हम घूमते हैं इंजॉय करने के लिए, या फिर किसी को कोई मीटिंग अटेंड करना है, कहीं घूमने जाना है, कोई एग्जाम देना है, यानी कोई भी चीज़ हो तो कोई बाइक उसमें जो है सोचता है कि मैं एक बाइक दिन भर के लिए रेंट पर ले लूँ और उससे जो है मैं अपना सारा काम जो है मैं निपटा लूँ। क्योंकि अगर आप ऑटो से जाते हैं तो ऑटो हर जगह पे नहीं जाती है, बाइक जो है वो आप आपका अगर है तो आप चारों तरफ लेके जा सकते हैं और पूरा काम करके आकर फिर जो है बाइक उसको दे सकते हैं, क्योंकि बाइक आप लेके एक शहर से जो है दूसरे शहर में लेके नहीं जा सकते हैं। तो वैसे लोगों को जो है बाइक की ज़रूरत पड़ती है, वो लोग बाइक रेंट पे लेना पसंद करते हैं। तो उसमें आपको क्या करना होगा, आपको अपने अंदर में जो है सारी बाइक रखनी होगी। बाइक आपको नए नहीं लेने होंगे। आप ये मत सोचिए कि इतना सारा जो है इतना महंगा महंगा बाइक हम नया कहाँ से लाएंगे। आप नया मत लीजिए, जो रीसेल वाले हैं, जो जो है सेकंड हैंड बाइक खरीदते हैं, खरीद के सेल करते हैं, आप चाहिए तो आप उन लोगों से ये सारी बाइक जो है आप ले सकते हैं और ये सारी बाइक जो है उन लोगों से खरीद के आप अपने यहाँ रख सकते हैं। या फिर अगर खरीद नहीं सकते हैं तो मैं आप लोगों को बता रहा हूँ आपको क्या करना होगा कि जो आपके शहर में जहाँ पर आपको इस बिजनेस को करना है वहाँ पर बहुत सारे ऐसे लड़के होंगे जो इस तरीके के जो है बाइक रखे होंगे, आपको उनसे जो है कंटेक्ट करना होगा। बहुत इजी तरीके से मैं आप लोगों को बता रहा हूँ और इस बिजनेस को आप बहुत ही कम इन्वेस्टमेंट में भी कर सकते हैं। तो आप बिल्कुल ध्यानपूर्वक देखिएगा और समझने की कोशिश कीजिएगा। जो भी बच्चे हैं जो ये सब बाइक रखे हुए हैं, आपको उनसे जो है कांटेक्ट करना है, क्योंकि जिसके पास भी बाइक है, अगर मेरे पास है, आपके पास है, तो आप अपना बाइक जो है पर डे लेके कहीं नहीं जाते हो। पर डे आप बाइक लेके घूमने तो कहीं जाते नहीं हो, रखा ही रहता है अपने घर पे। तो आप वैसे लोगों से कांटेक्ट कर लीजिए कि आप अपने बाइक का फोटो जो है आप हमारे यहाँ दे दीजिए लोगों को दिखाने के लिए, अपने फ़ोन में आप ले सकते हैं। और बाइक जो है उनसे आप कांटेक्ट कर लीजिए, उनका नंबर अपने पास रखिए। जब भी आपके पास कोई कस्टमर जब आता है बाइक लेने के लिए तो आप उस बाइक का फोटो दिखाइए और जो बाइक वो पसंद करता है उस बाइक वाले के पास आप कॉल करिए कि आपका बाइक जो है दिन भर के लिए चाहिए, आप हमको बाइक दे दो। तो आप उनसे बात करके उन लोगों से भी आप मतलब रेंट पे लेके और दूसरे किसी को दे सकते हैं, उसमें आपको ज़्यादा मुनाफा होगा। या फिर अगर आपके पास पैसे हैं, आप थोड़ा सा इन्वेस्टमेंट अगर कर सकते हो तो इस तरीके के जो है थोड़े से बाइक आप खरीद लो। सेकेंड हैंड बाइक आपको खरीद के अपने यहाँ रख लेनी है। साफ सुथरा बाइक होना चाहिए, अच्छा होना चाहिए, बाइक में जो है कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। तो अच्छे तरीके के बाइक जो है आपको खरीदना है। अब बाइक में क्या करना है कि स्पोर्ट्स बाइक भी रखे आपको रखने हैं, जो नॉर्मल बाइक आती है, जो नॉर्मल हम लोग अपने घरों में रखते हैं वो बाइक भी आपको रखने हैं। स्कूटी भी रखने हैं कि कोई अगर लेडीज़ मानते हैं आती है, कोई अगर लड़की आती है, उसको अगर अपना एग्जाम देना है, कोई काम करना है, तो उसको अगर बाइक चाहिए तो उस वो तो स्कूटी आपसे मांगेगी, तो उनको आप स्कूटी भी हायर करा सको। इस तरीके से आपको अपने अंदर में जो है सारे बाइक जो है कलेक्शन बाइक का जो भी होता है सब अपने अंदर में रखना है। और जो लोग भी आपके यहाँ आएंगे उनका आधार कार्ड, पैन कार्ड और ड्राइविंग लाइसेंस, ड्राइविंग लाइसेंस, ये सारी चीज़ों का जो है आप जेरॉक्स एक कॉपी अपने पास रख लीजिए। उनसे अगर आप चाहें तो आप अपना पॉलिसी इसमें चेंज भी कर सकते हैं। उनसे कोई अगर आप फॉर्म रखे हैं तो फॉर्म भी फिल करा सकते हैं, उस पर सिग्नेचर वगैरह करा लीजिए। उनको जो है बाइक दीजिए, बाइक के साथ एक हेलमेट उनको दीजिए और वो अपना 24 घंटा के लिए या फिर 12 घंटा जिस तरीके से आप अपना फ़ी रखिएगा उसमें फ़ी के साथ उसको आप ऐड कर सकते हैं। और बाइक को आप 700 से लेके 800 रुपये, 1000 रुपये जिस तरीके का बाइक है उस तरीके का आप चार्ज जो है उन लोगों को दे के बाकी सब खर्च जो है पेट्रोल वो डलवाएंगे, वो अपना घूमेंगे, फिर बाइक ले आके आपको हैंड ओवर कर देंगे। तो इस तरीके से आप करके आप बाइक को जो है वो रेंट पे दे के आप अच्छा खासा प्रॉफिट कमा सकते हैं। आप सोचिए अगर आपके पास अगर बाइक है, दिन में घर पे लगा रहता है, क्या आता है उसे कोई भी जो है एक भी रुपए का इनकम नहीं है, दिन भर घर पे लगा रह जाता है। अगर इस तरीके से आप लोगों से अगर कंटेक्ट कर लेते हैं, 10-20 लोगों से कंटेक्ट करके बोलते हैं कि आप अपना बाइक जो है हमारे यहाँ रेंट पर दे दीजिए, जब हमको काम लगेगा हम कॉल करेंगे, बाइक आप ला के हमको दे दीजिएगा, हम बाइक जो है सामने वालों को हैंड ओवर कर देंगे, वो आदमी जो है बाइक लेके जाएगा, अपना काम करेगा, फिर शाम को आएगा यहाँ पे टेक ओवर कर देगा, आप शाम को आइएगा बाइक और अपना पैसा लेके चले जाइएगा। उस तरीके से भी आप कर सकते हैं। अगर ज़्यादा इन्वेस्टमेंट है तो आप बाइक खरीद के, सेकंड हैंड बाइक खरीद के और इस तरीके से भी रेंट पे दे के आप कर सकते हैं। इसमें जो है आपको बहुत ही ज़्यादा प्रॉफिट होगा। दोस्तों इसमें आपको क्या करना है कि कभी भी आपको जब भी ये इस बिजनेस को अगर शुरू करना है तो टाउन में शुरू करना है और इसका ध्यान रखना है कि जहाँ पे कॉलेज हो, जहाँ पे लोगों का आना जाना ज़्यादा लगा रहता हो, उस जगह पे अगर आप करते हैं तो आपको ज़्यादा प्रॉफिट होगा। जो है आपको थोड़ा सा एडवर्टाइजमेंट भी कराना पड़ेगा। जब आप इस बिजनेस को शुरू करते हैं तो कस्टमर अपने पास लाने के लिए आपको क्या करना होगा कि इसका एडवर्टाइजमेंट कराना होगा, सोशल मीडिया पर एडवर्टाइजमेंट कराइए। फिर आप क्या कीजिए कि आप गूगल पे जो है आप अपना एक छोटा सा वेबसाइट बनवा लीजिए कि कोई भी जब आता है, जब गूगल करे तो आपके बाइक का जो रेंट पे बाइक देने वाला जो शोरूम है उसका फोटो उनके पास जाए, उसका कंटेक्ट नंबर जाए, जिसके जरिए जो है वो लोग आपसे कंटेक्ट कर सकें। उसमें आपका फुल एड्रेस होना चाहिए और आप इस तरीके से एडवर्टाइजमेंट करा के आप लोगों को जो है वो बाइक मुहैया करा सकते हैं। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनको कोई पार्टी में जाना है, कोई फंक्शन में जाना है, वो चाहते हैं कि हम कोई स्टाइलिश बाइक से जाते हैं, उनके पास बाइक नहीं है, तो वो क्या करेंगे कि आपसे बाइक रेंट पे ले लेंगे और लेके चले जाएंगे, फिर वहाँ से फंक्शन जो है अटेंड करेंगे, फिर बाइक ले आकर आपके यहाँ जमा कर देंगे। इस तरीके से करके ये बिजनेस का नया कंसेप्ट है दोस्तों, और इस तरीके से करके आप अच्छे खासे पैसे कमा सकते हैं। ऐसा नहीं है कि ये बिजनेस कोई नहीं कर रहा है, बहुत पहले से बहुत सारे लोग इस बिजनेस में लगे हुए हैं और काफ़ी ज़्यादा अर्निंग भी कर चुके हैं। बहुत लोग कार का भी बिजनेस इस तरीके से करते हैं, लेकिन मैंने आपको बताया कि कम इन्वेस्टमेंट में, क्योंकि कार का करना थोड़ा सा मुश्किल है, उसमें ज़्यादा इन्वेस्टमेंट लगेगा, लेकिन आप बाइक का करके छोटे से इन्वेस्टमेंट में इस बिजनेस को करके आप अच्छा खासा प्रॉफिट कमा सकते हो। दोस्तों बिजनेस आइडिया कैसा लगा वीडियो में कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। हम मिलेंगे नए वीडियो में कुछ नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए दीजिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।